Ankita के स्कैल्प केयर सेशन के लिए भाई जो भी उनकी टीम की मेंबर बाहर से आई थी, उन्होंने किसके फैन बेस के बारे में बात की थी। चलिए दोस्तों बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों जिस फैन बेस की बात हो रही थी वो ना तो मुनव्वर का था, ना अनुराग का था, ना अंकिता का था, वो फैन बेस था बिग बॉस का। यहाँ पे वो क्लियर मेंशन किया गया है कि बिग बॉस के फैन बेस की बात हो रही थी और यहाँ पे यही कहा जा रहा था कि बिग बॉस का फैन बेस बहुत बड़ा है। तो अंकिता ने अग्री किया था कि हाँ बिल्कुल, मतलब बिग बॉस का फैन जो है फैंडम जो है एक किस्म से बहुत बड़ा है, बहुत सारी ऑडियंस जो है कनेक्टेड है। तो यहाँ पे भाई जिस तरीके से इन चीजों को बाहर रखा गया सबके सामने, ऐसा लगा कि शायद मुनव्वर के फैन बेस की बात हो रही है। एंड ना तो बिग बॉस ने इस चीज को करेक्ट किया और ना शायद मुनव्वर को ठीक से सुनाई दिया था कि किसके फैंडम की बात हुई, क्योंकि वो जो भी ड्रायर या जो भी कुछ चल रहा था मशीन वहां पे, उसकी वजह से बहुत ज्यादा आवाज थी, तो क्लियर वो चीज सुनाई नहीं दी। लेकिन दोस्तों अब जो है सोशल मीडिया पर ये चर्चा है कि जब बात बिग बॉस के फैन बेस की हो रही थी तो जबरदस्ती उसे किसी कंटेस्टेंट पर क्यों डाला गया, जबकि बिग बॉस को तो पता था। आप सभी को क्या है कहना कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।